राजनीति से काम तक, अपराध से अंजाम तक, खेत से खरिहान तक, हर खबर पर होगी हमारी नजर। पल पल बदलती देश दुनिया की हर खबर पाइए सीधे अपने मोबाइल पर। आप देख रहे हैं सिटी टीवी 24 न्यूज, हर खबर पर नजर।
फलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम में गगरी के दो आशा दीदी का सराहनीय कार्य। आज तेरह फरवरी 2023 को city TV twenty four news channel की पूरी टीम शेखपुरा जिला सदर प्रखंड के गगरी पंचायत के गगरी गाँव में पहुंचकर फलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम के तहत स्वास्थ्य विभाग के टू आशा कार्यकर्ता से मुलाकात की, जहाँ दो आशा दीदी मोहिनी कुमारी और पिंकी देवी के द्वारा फलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम के दौरान गाँव के सभी लाभार्थियों को फाइलेरिया की दवा खिलाई जा रही थी। आशा स्वास्थ्य कर्मी घर घर जाकर अपने सामने फलेरिया की दवा खिला रही थी। वह अपने वास्तु जानकारी के अनुसार लाभार्थी को फलेरिया उन्मूलन के बारे में जानकारी भी दी गई। वहीं दो वर्ष से कम उम्र वाले कम उम्र वाले बच्चों व गर्भवती महिलाओं और अति गंभीर बीमारी व्यक्तियों को ये दवा नहीं दी जाएगी। राष्ट्रीय मलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम के अंतर्गत शेखपुरा जिला में 10 फरवरी से मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कार्यक्रम शुरू हो गया था। इसके तहत हाथी पांव, पील पावा बीमारी से बचाव के लिए डीआईसी बच्चों के पेट में कीड़े मारने के एल्बेंडाजोल और आइवरमेक्टिन दवा खिलाई जा रही है। सभी लाभार्थी को स्वास्थ्यकर्मी की मौजूदगी में ही दवा खिलाई जाती है और ये भी ध्यान रखना है कि ये दवा खाली पेट नहीं खानी होती। आशा कार्यकर्ता ने बताया कि सामान्य लोगों को इन दवाओं को खाने से दुष्प्रभाव नहीं होता है। अगर किसी को दवा खाने के बाद उल्टी, चक्कर, खुजली या जी मिचलाने जैसे लक्षण होते हैं तो इस बात का प्रतीक है कि उस व्यक्ति के शरीर में फाइलेरिया की कमी, माइक्रोफाइलेरिया मौजूद है। दवा खाने के बाद माइक्रोफाइलेरिया के नष्ट होने से ऐसे लक्षण पैदा होते हैं। वहीं पिंकी देवी आशा ने बताया कि 10 फरवरी से 13 फरवरी तक कोई भी स्वास्थ्य कार्यकर्ता व पदाधिकारी एनएम हम लोगों के लिए सहयोग के लिए ये जाँच हेतु नहीं आए। ज्ञात हो कि शेखपुरा जिला पदाधिकारी सावन कुमार के सदर अस्पताल शेखपुरा मलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम उद्घाटन में साफ तौर पर कहते हैं, ससमय सभी स्वास्थ्यकर्मी, प्रखंड चिकित्सा पदाधिकारी और एनएम को फील्ड में जाकर फाइलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम का जायजा लेना है। संतोष कुमार अंजना स्टेट हेड की खास रिपोर्ट।
नमस्कार, मैं संतोष कुमार अंजना। अभी मैं शेखपुरा ज़िले के गगरी पंचायत के गगरी गाँव में आया हुआ हूँ और मैं गगरी गाँव में फलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम के तहत हमारी जो मुलाकात हुई है, दो आशा दीदियों से हुई है, जो अपने अपने काम को काफ़ी ईमानदारी से कर रही हैं। यहाँ पर हमारी दोनों आशा दीदी हैं, हम उनसे पूछेंगे कि अभी तक उन्होंने कितने घर को टारगेट लिया है फलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम में और कितने लोगों को दवा दे चुके हैं।
आशा दीदी, आपका नाम क्या हुआ?
मोहिनी कुमारी।
अभी जब मैं इस गांव में घूम रहा था तो मैं आपको देख रहा था कि आप काफ़ी ईमानदारी पूर्वक आप लोग दोनों बहनें
जी।
सभी को, माताओं को, बहनों को, छोटे बच्चों को फलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम के तहत जो दवा देने का कार्य है वो आप निभा रही थी।
जी।
तो अभी तक क्या बताकर आप लोग दवा दे रही हैं और कितनी संपूर्ण जानकारी आप दे पा रही हैं?
जी। हम बता कर यही दे रहे हैं, आते हैं घर, उसके बाद पूछता है सब क्या चीज़ के घर दवाई दे रहे हैं और मरने वाला तो नहीं आ रहे हैं देने के लिए। तो हम उनको कहते हैं कि मरने वाला अगर दवाई देते हैं, हम घर घर आकर नहीं देते, मेरा पर जिम्मेवारी है। ये फलेरिया का है, हाइड्रोसिंग जेंट्स के हाइड्रोसिंग बढ़ता है और लेडीज़ के स्थान में होता है, पैर में होता है, किसी अंग में भी हो सकता है। तो ये समझाते हुए उसके बाद पेपर देते हैं पढ़ने के लिए, पढ़ के देखता तो सब लोग बोलते हैं कि नहीं ये खाने का अच्छा बात है, से नहीं खाना चाहिए गोली। तो मांगता है तैयो नहीं मांगता तैयो हम समझा के उसको गोली हम देते हैं। तो एगो गर्भवती के नहीं देते हैं, दो साल के बच्चों के नहीं देते हैं, और कोई गंभीर बीमारी है उसको भी नहीं देते हैं।
हम्म।
और जो कोई बोल रहा है कि हम हार्ट के दवाई खा रहे हैं, हमको ज़्यादा प्रॉब्लम है, उसको भी नहीं देते हैं। और कोई भी ज़्यादा क्वेश्चन करता है कि इसको खैला से क्या होता है, नहीं होता है, तो उसको नहीं खाएंगे हम, तो उसको भी समझाता तो कोई लोग समझ जाता तो खाता है, और जो नहीं समझेगा, समझाता है एकागो ऐसा व्यक्ति तो उसको इनकार में हम लिख देते हैं।
तो आशा दीदी आप बताइए, अभी तक जो आप 10 तारीख को यह कार्यक्रम शुरू हुई थी और इसमें माननीय जिला पदाधिकारी सावन कुमार के द्वारा निर्देश भी था कि ससमय चिकित्सा पदाधिकारी एनम सावन कुमार के द्वारा निर्देश भी था कि ससमय चिकित्सा पदाधिकारी एनम दीदी स्वयं जांच के लिए जाएंगी, तो क्या 10 तारीख से लेकर आज 13 तारीख तीन दिन के बीच में आप लोग जो काम कर रही हैं, क्या आप लोगों के पास कोई जांच के लिए आए हैं?
नहीं सर नहीं, एक बार कल आए थे जाँच में देखने के लिए, तो हम दोनों दीदी मौजूद थे, अपना दवा बांट रहे थे, तो देख कर तो चले गए, खुश हो गए कि इतना ईमानदारी से आप लोग काम कर रहे हैं।
कल जो आए थे वो कौन थे?
आप ही के ऐसे थे, चेक करने के लिए आए थे, एगो फैसिलेटर थे।
नहीं नहीं, आशा फैसिलेटर थी।
जी।
अच्छा, मतलब एनम या डॉक्टर ये अभी तक आए हैं?
और एगो स्टाफ थे। नहीं सर, नहीं सर, नहीं आए हैं।
नहीं आए। अच्छा, यहाँ पर जो अभी माताएं बहनें छोटे बच्चे हैं, इनमें से अभी कितने लोगों को आप दवा दिए हैं?
हाँ। देखिए सर इन, इनको दे दिए हैं।
थोड़ा देख लीजिए इधर।
ये सब
देखिए, यह जो भाई साहब हैं, ये फलेरिया उन्मूलन का दवा खाए हैं।
हाँ।
आप जब दवा खाए हैं, आपको आशा दीदी किस प्रकार से दवा दी हैं, क्या बता के दवा दी हैं?
हाँ। हाँ बोले कि फलेरिया की दवा है और इससे एक एक गोली और तीन तीन और हाँ सात गोली।
के गोली खाए हैं सात गोली खाए हैं।
क्या आपकी हाइट आशा दीदी की तरफ से नापी गई थी, लंबाई नापी गई थी?
हाँ नापी गई थी लंबाई।
तो देखिए, आपका गगरी पंचायत में मात्र दो आशा दीदी हैं, एक यह है और एक यह है। यह दोनों आशा दीदी तेरह तारीख तक में, दस तारीख से लेकर तेरह तारीख तक में तीन दिन में अपने ईमानदारी से काम को निभाते हुए अपने काम को कर रही हैं। और इनका कहना है कि अभी तक कोई भी चिकित्सा पदाधिकारी या एएनएम इन्हें निरीक्षण या जांच करने के लिए नहीं आई हैं, लेकिन फिर भी अपने काम को पूरा कर रही हैं। मैं Santosh Kumar Anjana, city TV 24 news.
देखिए सर आप लोग पढ़े लिखे हैं आप तो दूसरे को समझाइएगा। आप ऐसे पढ़ लिख के करते हैं कि काम तो दूसरा को क्या बताइएगा?
सरकार का योजना है सरकार का जो योजना है जो आप लोग कीजिए।
आशा दीदी के तरफ से एक गांव के युवक को लंबाई नापते हुए और लंबाई के अनुसार आशा दीदी के तरफ से सात गोली दिया जा रहा है।
सात गोली देना है। खाइए। आप चिबा के खाइए इसको।
गोली खाना है पानी मंगाइए अभी।
इसको चिबाइए ना जी।
ला पानी का एक गिलास लो।
ये चिबा के हाँ।
आशा दीदी की तरफ से निर्देश देते हुए बहुत सराहनीय काम आशा दीदी का।
सात। दो गिलास पानी पियो तो हम सब सात गो गोली रहा है।
चार पाँच गिलास पिए।
हाँ। पकड़ो।
तोहर घर अयलखुन है एक बार बता रहलखुन सर।
जे है तुम।